Iron Man कितना ज़्यादा पावरफुल है, ये तुम सब तो जानते ही होगे। लेकिन क्या तुम सब ये जानते हो कि Iron Man की सबसे पावरफुल चीज़ उसकी सबसे बड़ी वीकनेस है, जो कि है उसका आर्क रिएक्टर। इस बात को ऐसे समझो, अगर उसका आर्क रिएक्टर डिस्चार्ज हो जाए तो उसका सूट किसी काम का नहीं रह जाएगा, क्योंकि उसके सूट को पावर मिलती है उसके आर्क रिएक्टर से। और ये वीकनेस मूवीज में हमें कई बार देखने को मिली है, जो कि Iron Man फ़र्स्ट में जब उसका आर्क रिएक्टर निकल जाता है तो वो पैरालाइज होने लगता है। और the Avengers में जब टॉनी स्पेस में जाता है तो उसका आर्क रिएक्टर डिस्चार्ज हो जाता है तो वहाँ से गिरने लगता है। और Iron Man थ्री में भी ऐसा होता है कि उसका आर्क रिएक्टर डिस्चार्ज हो जाता है और वो जंगलों में फंस जाता है। और Caption America सिविल वॉर में जब Caption America टॉनी के आर्क रिएक्टर को तोड़ देता है, उसके बाद टॉनी पावरलेस हो जाता है और एक भी अटैक नहीं कर पाता है। लेकिन ये बात मार्वल्स के विलेंस को ना पता चले, नहीं तो टॉनी स्टार्क एक भी फाइट नहीं जीत पाएगा।